SME IPO versus normal IPO में अप्लाई करते वक्त एक मेजर डिफरेंस होता है जो मेजॉरिटी लोगों को नहीं पता और बाद में उन्हें लॉस हो जाता है। दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। नॉर्मल आईपीओ में तीन कैटेगरी होती है, रिटेल पंद्रह हजार के आसपास की, एचएनआई स्मॉल दो लाख से जस्ट ऊपर, एचएनआई बिग दस लाख से जस्ट ऊपर, और तीनों ही कैटेगरी में आपको अलॉटमेंट मिलता है रैंडम बेसिस पे। यहां पे कोई भी प्रोपोर्शनल अलॉटमेंट नहीं होता है। और अगर अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन जा चुका है आपके आईपीओ में तो एचएनआई बिग में भी जो मैक्सिमम आपको अलॉटमेंट मिल सकता है वो होता है दो लाख से जस्ट ऊपर का। इसी के अगेंस्ट में अगर आप SME IPO की बात करते हो, वहां पे सिर्फ दो कैटेगरी होती है, रिटेल जो दो लाख से कम की होती है, जहां पे अगर आपको अप्लाई करना है तो एक ही लॉट में अप्लाई करने का यूज होता है, और सेकंड होती है एचएनआई, दो लाख से जितना आप चाहो अप्लाई कर सकते हो। और एचएनआई की कैटेगरी में SME IPO में आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है प्रोपोर्शनेट बेसिस पे, जितना ज्यादा आप अप्लाई करोगे उतनी प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाती है कि आपको सब्सक्रिप्शन में अलॉटमेंट मिल जाए। अगर नहीं पता था तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा।